जहिन साथियों साथियों आज की इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि अगर आपने SSC GD Constable का फिजिकल आपका होने वाला है तो उसका जो है एडमिड काड किस डिट को आने वाला है और आपको अपना एडमिड काड कैसे डाउनलोड करना है P.E.T. के लिए अलग एडमिड आएगा या D.B. के लिए अलग एडमिड आएगा या A.K. में सारा एडमिड काड जारी होगा तो आज की इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं कि अपना एडमिड काड कैसे डाउनलोड करोगे और कब से आपका जो है P.E.T. होने वाला ह तो आखिर एडमिड काड किस डेट को जारी किया जाएगा आज की इस वीडियो में आपको हम कंप्लीड बताने वाले हैं तो चलिए दोस्ट चैनल पे नए बिजिट कर रहे हो भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना यहां पर सर बता मोबाइल स्क्रीन में आना ह उसके बाद ssc.gov.in डाल के सर्च करोगे तो ssc के आफसन दिखाई देगा इस पर किलिक कर देना है किलिक करते ही आपको यहां पर दिखाई दे रहा होगा यहां पर जारी किया गया एक नोटिस में बताया गया है कि आपका जो है पीटी और पीएस्टी कबस्य होने वाला है और आपको जो है यहां पर आपका एडमिट कार्ड किस डेट को जारी होने वाला है सारा चीज मेंसर किया गया है इस पीडिएप को आपको डाउनलोड कर लेना है भाई डाउनलोड करने के बाद आप आसानी से अपना जो है एडमिट कार्ड देख सकते हो और आपका कबस्य होगा यहां पर पूरा clear बताया गया है तो इस PDF को आपको डाउलोड करोगे तो इसमें सारा चीज mentioned किया गया है यह भी बताया गया है कि आपका document verification भी इसी के साथ होगा आपका remédical भी इसी के साथ आपका medical भी हो जाएगा और आपका DB हो जाएगा और आपका जो है PAT भी एक ही साथ में सारा किलियर हो जाएगा और सारा जो है सारे के लिए एक ही admin card जारी होगा जो भी candidate जो है DB के लिए अलग से select किये जाता है जाते थे पहले लेकिन इस बार जो है साथ में ही आपका सारा चीज हो जाएगा उसके बाद जो है final merit list बन जाएगी एक ही बार में लेकिन उसके पहले जो होता था ओ अलग से DB होता था जो student PAT और PhD में पास होते थे उनहीं को DB के लिए बुलाया जाता था DB के लिए अलग से admin card जारी किया जाता था लेकिन इस बार सारा admin card एक ही में आएगा भाई आपका जो है DB डाकुमेंट वेरिफिकेशन और फेजिकल आपका साथ में होने वाला है और आपका admin card है वो SSC की old side पे आपको upload हो जाएगा जैसे ही आपका admin card आता है तो सबसे पहले हमारे channel के मादम से आपको provide किया जाएगा आपका 10 सितंबर तक आपका admin card जारी कर दिया जाएगा आप जो है अपना admin card जो है आसानी से SSC की old side से आप अपना admin card आसानी से download कर पाओगे तो यहां से देख सकते हो इस notice में बताया गया है कि सारा चीज आपको जो है तैयारी करना है जिससे की एक ही बार में आपका सारा clear हो जाए और आपका document verification और आपका medical जो होने वाला है एक ही साथ में होने वाला है सारे के लिए एक ही admin card जारी होगा जो 10 सितंबर से आपका admin card जो है download होना start हो जाएगा जैसे ही जो है कोई भी update आता है तो सबसे पहले provide